जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप देख रहे हैं naukari tak. naukari tak यानी कि बिहार में जो भी नौकरी खासकर निकलती है वो मैं आपको बताता हूं, जिससे कि आपको पता चले कि बिहार में कौन सी नौकरी आने वाली है या आई है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, क्या-क्या चीज लगेगा, मैं सब बताता हूं। मैंने लिखा है बिहार में फिर से एक बार बम्पर बहाली। ये बीते दिन कल का ही है, लेकिन इसके पेपरों यानी पेपरों के माध्यम से जो बताया गया, जिससे कि आपको ज़्यादा समझ में आएगा और आपकी जो विश्वसनीयता है, यानी विश्वास जो है हम पे भी जागेगा और पेपर पे तो आपका विश्वास रहेगा ही। ये पंचायती राज विभाग बिहार से ये सूचना है कि बिहार में फिर से एक बार बम्पर बहाली है और आने वाले दिनों में सुनने में आ रहा है कि लगभग 10 लाख पदों पे बहाली होगी सभी विभागों को मिला के। चूंकि आपको पता है फिर से आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश जी का बोलबाला रहा लोकसभा चुनाव में, इसी को देखते हुए आप यहाँ देखिए पंचायती राज विभाग पंद्रह हजार छह सौ दस पदों पे बहाली होली है, होनी है। कितने पदों पे? लगभग पंद्रह हजार। इनमें से चार हजार तीन सौ इक्यावन पद अस्थायी होंगे, यानी परमानेंट जॉब होगा। और बचे हुए जितने सीट होंगे पंद्रह हजार में से अगर इतना घटा दीजिएगा तो वो सीट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होगा, यानी संविदा पे होगा, यानी तीन साल पांच साल का ठेका पे होगा। लेकिन बहाली तो आ गई है और वो भी बिहार में। आप बने गए, कुछ मुद्दों पे बात करेंगे कि क्या होने वाला है, क्या इसमें भी डोमिसाइल खत्म कर दिया जाएगा या बाहरी को मौका दिया जाएगा, ये तमाम बिंदु पे हम बातें करेंगे। इससे पहले आप पेपरों को पहले देखें और समझें। पेपर में क्या दिया यहाँ देखिएगा, ये देखिए पंचायती राज विभाग में पंद्रह हजार छह सौ दस पदों पे बहाली होगी। जान लीजिए, लिख लीजिएगा। पंचायत सरकार को बेहतर तरीके से चलाने के लिए इन रिक्त पदों को भरा जाएगा। आपको पता है पंचायत, आप कहीं ना कहीं गांव में रहते होंगे, वो गांव किसी पंचायत के अंदर आता होगा और पंचायत में अब बहाली आएगी तो अच्छी बात है। किसी कारणवश अगर शिक्षक बहाली में आपका नहीं हो पाया फिर भी आप इसमें हो जाए। भगवान एक रास्ता बंद करता है तो दूसरा रास्ता खोल देता है। बिल्कुल आप निगेटिव ना होना। देखिए इनमें पंद्रह हजार छह सौ दस में से चार हजार तीन सौ इक्यावन पदों पे अस्थाई होगा, यानी परमानेंट जॉब होगा, और ग्यारह हजार दो सौ उनसठ रिक्त पदों पे संविदा पे बहाली होगी। संविदा यानी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे बहाली होगी। इन पदों पे नियुक्ति हेतु अधियाचना संबंधित आयोगों को भेज दिया गया है। पंचायती राज मंत्री, जो पंचायती राज के मंत्री है, केदार प्रसाद गुप्ता जी, अपर मुख्य सचिव जो बनाए गए हैं अभी मिहिर कुमार सिंह और निदेशक हिमांशु कुमार राय ने शुक्रवार को ये जानकारी दिया, यानी बीते दिन। मंत्री ने कहा, पंचायती राज मंत्री जी है जो गुप्ता जी है, उन्होंने कहा पंचायती राज संस्थाओं, जिला परिषद, प्रखंड पंचायत कार्यालय और पंचायत सरकार को चलाने के लिए इन पदों को भरा जाना अति आवश्यक है, यानी खाली पद पे ही है। प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी और अंकेक्षक, यहाँ देखिए आप, हाँ, इसमें से जो जो पद है ये प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी और अंकेक्षक की बहाली बीपीएससी के तहत होगा। यानी इसमें दो पद जो है, दो पद कौन कौन, एक अंकेक्षक जिसकी सीट है 28 इसका, और पंचायती राज पदाधिकारी, ये दो पद बीपीएससी के माध्यम से भरा जाएगा। यानी बीपीएससी आयोग एग्जाम के थ्रू इसका बहाली लेगी, दो पद का। ठीक है, अब आगे पढ़िए। जबकि पंचायत पंचायती सचिव यानी पंचायत सचिव का कितना पद आ रहा है, तीन हजार पांच सौ पच्चीस, जबकि पंचायत सचिव निम्न वर्गीय लिपिक यानी ये निम्न वर्गीय लिपिक कार्यालय परिचारी, कार्यालय परिचारी देखिए आप, कार्यालय परिचारी व कनीय अभियंता, अभियंता मतलब इंजीनियर की बहाली बिहार कर्मचारी चयन आयोग यानी बिहार एसएससी के माध्यम से होगा। अस्थायी पदों की बहाली जिलों में यानी अड़तीस जिला में डीएम स्तर से की जाएगी, यानी डीएम उसका बहाली करेगा। यानी जब डीएम बहाली करेगा बिना एग्जाम के थ्रू तो मामला गड़बड़ लगता है, हो सकता है सेटिंग का मामला आएगा। यानी आप पहले इस चीज को समझिए। आप लगभग पंद्रह हजार पदों पे जो बहाली है, इनमें जो लगभग यहाँ देखिए चार हजार तीन सौ इक्यावन पद जो है वो अस्थाई होगा, अस्थाई यानी परमानेंट जॉब होगा। इसमें कौन कौन पद है? पहला पंचायत सचिव का पद है, कितने पद पे बहाली होने हैं? तीन हजार पांच सौ पच्चीस पद पे। निम्न वर्गीय लिपिक क्षेत्रीय स्तर पे ये पांच सौ चार पदों पे बहाली होगी। पंचायत राज पदाधिकारी इस पदों पे एक सौ बारह सीट रखा गया पूरे बिहार में। जिला परिषद कनीय अभियंता इंजीनियर का एक सौ चार पद और जिला परिषद में निम्न वर्गीय लिपिकीय जिला परिषद में बहत्तर पे, अंकेक्षक का अट्ठाईस, कार्यालय परिचारी यानी चपरासी का पांच पोस्ट रखा गया। कुल चार हजार तीन सौ इक्यावन पोस्ट जो है वो परमानेंट रहेगा। ठीक है, इसमें से जो बचे हुए सीट है लगभग ग्यारह हजार दो सौ उनसठ पद, ये पद कंट्रैक्ट बेसिस पे यानी संविदा पे रहेगा, दो साल तीन साल, फिर उसको बढ़ा दिया जाता है, अलग बात है। जैसे कि लेखपाल सह आईटी सहायक सात हजार सत्तर, ग्राम कचहरी न्याय मित्र यानी कि ग्राम कचहरी यानी पंचायत में बहाली होगी दो हजार दो सौ तीस पद, ग्राम कचहरी सचिव चौदह सौ पोस्ट पे बहाली होगी, तकनीकी सहायक पाँच सौ छप्पन पोस्ट पे बहाली होगी, सहायक या डाटा ऑपरेटर मात्र तीन पोस्ट रखा गया है, ग्यारह हजार दो सौ उनसठ पद जो है ये कंट्रैक्ट बेसिस पे रखा गया। टोटल पोस्ट पंद्रह हजार छह सौ दस पदों पे बहाली होगी। कहाँ भाई? पंचायती राज विभाग एक विभाग होता है, पंचायती राज मंत्री जो गुप्ता जी उन्होंने बता भी दिया है। अब देखते हैं बहाली कब निकल के आता है, इसका नोटिफिकेशन कब आएगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, सारी जानकारी आपको धीरे धीरे देंगे। अभी कल घोषणा हुआ, आज पेपर में आया है, अब बने रहे। और यहाँ एक चीज और देखिए, हर पंचायत में अब लाइब्रेरी बनेगा, बच्चों के पढ़ने के लिए किताब सुविधा रहेगा। पंचायत सरकार भवनों में फिजिकल डिजिटल लाइब्रेरी होगा, अखबार भी डेली अब आएगा। ये सूचना आपको इसलिए मैंने बताया है कि अच्छी बात है, naukari tak हमेशा नौकरी के बारे में सूचना देता है। तो मैं एक चीज आपको बता दूं।
अब इसमें कुछ लोग बोलेंगे सर क्या इसमें डोमिसाइल लागू होगा, तो मैं आपको बता दूं इसमें 100% आपका डोमिसाइल लागू रहेगा, क्योंकि ये विभाग ही ऐसा है। मैंने आज तक, हाँ अलग बात है कहीं बिहार के अदर स्टेट को इसमें मौका दे दे, ये मुझे नहीं पता, लेकिन अभी तक जो देखा गया बस बिहारियों को ही, यानी बिहार के बच्चों को ही इसमें मौका। तो जहां तक मुझे लगता है डोमिसाइल इसमें लागू रहेगा। तो आप सभी डॉक्यूमेंट आप रेडी रखें, डॉक्यूमेंट पे अभी वीडियो नहीं आया है। जो भी आपका टेंथ हो गया, टेंथ का मार्कशीट, टेंथ का मार्कशीट हो गया, टेंथ का प्रमाण पत्र, यानी अंक पत्र अलग होता है, प्रमाण पत्र अलग होता है, तो दोनों रख लीजिएगा। ट्वेल्थ अगर किए हैं, अगर ट्वेल्थ बेसिस पे आएगा तो इसका भी मार्कशीट और प्रमाण पत्र यानी सर्टिफिकेट रख लीजिएगा। और साथ में जो भी, चूंकि बिहार के स्तर पर निकल रहा है तो आवासीय, आवासीय आप ब्लॉक स्तर पे बना लीजिए, आवासीय जाति ये सब बना के रख लीजिए, आय ये सब बना के, जो भी ओबीसी में आते हैं या बीसी वन या बीसी टू में, वो चार डॉक्यूमेंट अवश्य बना के रख ले, आवासीय, जाति, आय, और चौथा डॉक्यूमेंट है, चौथा डॉक्यूमेंट है ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर, जिससे कि आपको आरक्षण मिल जाए। ये मैंने ओबीसी के लिए बात किया। और जो भी एससी एसटी में आते हैं वो बस आवासीय बना ले और जाति प्रमाण पत्र, दो ही डॉक्यूमेंट एससी एसटी, एससी और एसटी वाले बनवा ले। जनरल वाले को तो आरक्षण है नहीं। जो ईडब्ल्यूएस में आते हैं वो आवासीय बनवा ले और आय प्रमाण पत्र इसके बाद दो बनने के बाद ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बना के रख लीजिएगा। सभी डॉक्यूमेंट को रख लीजिए। और अच्छी बात है कम से कम बिहार में बहाली देखने को मिलता है, चाहे किसी की भी सरकार बने मुझे कोई मतलब नहीं है, बस मुझे बहाली चाहिए। और अभी आप, आपको भी बहाली से मतलब रखना है, लेकिन इसमें चयन आपको लेके ही जाना है, चाहे जिस तरीके से हो, है ना। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत। और अंत में आपको एक चीज और बोलेंगे कि आप naukari tak के फैमिली मेंबर अभी तक अगर नहीं है तो आप बन जाइएगा, जिससे कि आपको कोई भी सूचना खासकर बिहार से रिलेटेड आपको मिलता रहेगा और नौकरी से रिलेटेड। तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने में तो कोई पैसा लगता नहीं है। सब्सक्राइब कीजिएगा तो ईडी दब जाएगा, इसके बाद ऑल दबा दीजिएगा, ऑल दबा के बेल आइकन को, घंटी का बटन को दबा के रख लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।